हमारा सिस्टम कितना लचर है उसे आप इस खबर से समझिए। Bijnor के अस्पताल में कोविड वॉर्ड है,...वैंटिलेटर है, लेकिन इसे चलाने वाला स्टाफ ही नहीं है।
एक तरफ यूपी में कोरोना कहर बरपा रहा है तो दूसरी तरफ यूपी के ही कुछ जिले ऐसे हैं जहां बद इंतजामी की इंतहा देखने को मिल रही है। ताजा मामला Bijnor से सामने आया है, जहां जिला अस्पताल में कोविड मरीजों के लिए ऑक्सीजन भी है और वेंटिलेटर भी, पर उसे चलाने और रखरखाव करने वाला स्टाफ नहीं है। पिछले साल कोरोना से बचाव के लिए खरीदे गए 24 वेंटिलेटर एक कोने में पड़े पड़े धूल फांक रहे हैं। पूरा देश कोरोना से कराह रहा है। यूपी में मरीजों का आंकड़ा हर दिन बढ़ रहा है। यहां तक कि खुद यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ भी कोरोना की चपेट में हैं। Bijnor के हालात भी कुछ अलग नहीं हैं। यहां अब तक 75 लोगों की कोरोना से मौत हो चुकी है, लेकिन यहां के अस्पताल में सारी सुविधाएं होने के बावजूद लोग उन्हें नहीं इस्तेमाल कर सकते।
ऑपरेट करने के लिए उन्हें एक पूरी टीम होनी चाहिए, ट्रेंड ट्रेंड टीम होनी चाहिए। उसके लिए एनेस्थेटिस्ट की आवश्यकता होती है। हमारे पास एनेस्थेटिस्ट कोई नहीं है।
Bijnor से मरीजों को मुरादाबाद और मेरठ रेफर किया जा रहा है। धूल खाते वेंटिलेटर को चलवाने के लिए प्राइवेट डॉक्टर्स को बुलाने की तैयारी की जा रही है।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।